हेलो स्तो कमाई का अड़स यूटूब चल में आप सभी का सोगत है आज हाँ पर हम बात करेंगे DCX System Limited के बारे में जिस कमपनी के अंदर काफी बड़े धमाके के तयारी अभी नजर आ रही है और कमपनी के यहाँ पर पॉफोमस की जो तयारी अभी से आपको यहाँ पर करनी च DCX System Company क्यों आपको आने वाले समय में अच्छे आउटपुट कमा कर दे सकती है और कमपनी में जो अपडेट आ चुके है इसराइल की एक एरोस्पेस से रिलेटेट जो एक कमपनी है वर्क करने वाली उनके साथ इन्होंने बहुत बड़ा यहाँ पर जॉइंड वेंचर किया है और उस जोइंड वेंचर का फायदा कैसे मिलेगा और एक्चुली DCX System Limited एक कमपनी में क्या वैल्यू एड़ेट प्रोड़क्स सर्विस अवेलेबल है जो इस कमपनी को काफी डेवलप्मेंट के लिए सपोर्ट करेंगे वो यहाँ पर अंडरस्टेंडिंग करने वाले हैं इस टॉक की लिस्टिंग होने के बाद जब इस टॉक करेक्ट हुआ था तब भी मैंने डिसकस किया है और आज भी यहाँ पर मैं खास करकर इस टॉक को डिसकस ले कर रहा हूँ क्योंकि काफी निवेशक के कमेंट एक कि सर इस कमपनी के बारे में थोड़ा डेटियल में बता इस यूटुब चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना और कमेंट में बताना कोई question queries आपकी मायन में companies related यहाँ पर हो तो यहां पर हम पहले company के performance को check करेंगे और यहां पर बाद में मैं न्यूस के बारे में बताऊंगा देखे performance चेक क्यों करना है तो actually काफी निवेशक ऐसे अभी यहां पर market में available है जिनको इन stock के बारे में कुछ भी पता नहीं है और कुछ ऐसे निवेशक के जो खरीद कर बैटे है कुछ लोग IPO जब आया था तब से इसके अंदर include है तो उनको किस तरीके से performance रखना चाहिए वो भी यहाँ पर पता चलना चाहिए न तो इसलिए यहाँ पर हम stock के performance को पहले देखेंगे देखें दोस्तों DCX System Limited का जो share है अभी 340 रुपई के करिब trade कर रहा है और इसकी जब listing हुई थी तो इस stock यहाँ पर 308 रुपई पर था वहाँ से गिर कर फिर यह 1500 रुपई से भी नीचे याने 145 रुपई पर आ गया और वहाँ से इस stock ने comeback करकर निवेशक को 133% का return कमा कर दिया शांदर तरीके से अभी यहाँ पर बात क्या हो रही इसके आने वाले future की जो यहाँ पर हम discuss कर रहे है तो उसके पीछे reason क्या तो मैं वो आपको यहाँ पर बताना start करता हूँ तो चलिए देख लेते हैं पहले news को क्या क्या हो रहा है DCX system का जो यहाँ पर share है हिट किया record जो इसने बनाया अपना हाई वाला वो क्यों बनाया देखे यहाँ पर joint venture with ELTA system अभी यह company क्या करती है क्याने मैं आपको बताता हूँ यह जो आप यहाँ पर images देख रहे हो यह सभी जो अलग-अलग product जो आपको यहाँ पर दिखाए दे रहे वो manufacturing करने का काम एक companies करते हैं DCX system share jump जो हुआ है Thursday को hit record high after the company announce a joint venture agreement with ELTA system limited अभी purpose क्या है agreement हुआ उसके पीछे actually reason क्या the purpose of the joint venture agreement is the develop produce यहाँ पर देखे distribute obstacle detection solution globally जो यहाँ पर based on radar and optic technology for the railway industries the cable manufacturing company said in an exchange filing Wednesday यह news कुछ दिन पहले की है बट मैं आपको cover क्यों करकर बता रहा हूँ क्योंकि news बले ही एक दिन आपको stock पर impact करते वे नजरा आते है बट दोस्तो company के business पर इसका बहुत ज़्यादा impact होता है इनका purpose आप समद लिजिए यह जो joint venture कर चुके है DCX System Limited and ELTA system जो इन्होंने joint venture किया यह business को expand करने के लिए किया गया है और अभी आहाँ पर जो यह company है यानि के ELTA is a subsidy of Israel Aerospace Industry which is a Israel government owned company थोड़ा अच्छे से समझे कि यह जो contract नोंने किया है कोई arm company नहीं है छोटी मोटी नहीं इसराइल की government की जो company है उनकी यहाँ पर subsidies है तो आप समझ रहे हो कि क्या क्या इसके अंदर abilities है aerospace aviation का manufacturing करने का काम इस company के पास है इसराइल के अंदर तो यह joint venture आईसे ही यहाँ पर नहीं किया गया है बहुत सा फाइदा इनको यहाँ पर इसके अंदर मिलने वाला है and मैं अभी company के बारे में भी बताना चाहता हूँ DCX System Limited यह company बहुत से valuable business में work करती है अभी क्या क्या valuable है इसके पास वो भी यहाँ पर थोड़ा आपको discuss करकर मैं बता लेता हूँ the company provide end-to-end solution of cable, wire, harness, electric system, high end system integration and PCB assembly for defense और एरो स्पेस जो होता है इंडस्टी उसके अंदर ऐसे बहुत से इंडस्टी इसको एक company अपने high quality product services provide करते रहते हैं और product service की बात करें तो cable wire से related भी यहाँ पर इनके पास business है system integration से related and order से भी related तो यहाँ पर आप business के बारे में समझ सकते हो system integration के अंदर यह company जो यहाँ पर generate करती revenue company का उसके अंदर से 85% वहाँ से आता है system integration से उसके बाद में cable and wire harness जो है जो company यहाँ पर कमाती वो 2.7% है and यह जो यहाँ पर आपको लगता होगा cable और wire harness है उसका use कहाँ पर होता है तो भी मैं आपको बताता हूँ missile surveillance systems यहाँ पर communication system यहाँ पर sensor वगेरा जो रहते है military के arm के vehicle वगेरा ऐसे सभी चीजों में तो इसको बहुत से advantage है देखे इस industry को and जो kitting जो यहाँ पर इसके पास जो यहाँ पर यह बनाती है company kits जो होते है system supply assembly ready kits of the electric and electro mechanical parts and undertaken all aspects of the जो यहाँ पर source होते है जैसे demand रहते हैं उस हिसाब से यह बना कर बेचते customer के available जैसे contract रहेंगे वैसे इनके पास manufacturing facilities है और एक company बहुत अच्छे से आपने आपको develop करने की तयारी में है geographic जो इसका present देखेंगे revenue export से आता है लगबग यहाँ पर company का 2000 जो 22 के financial year के सबसे बात कर तो 56% आप its revenue जो आता है वो देखें export से आता है तो आप अंदजा लगा रहे हो company कितना यहाँ पर अच्छा business करती है Israel, Korea, North America, ISIS के client आपको देखने को मिलेंगे और international collaboration भी इनके अच्छे खासे है इसलिए इनको फायदे वहाँ से मिलते है order book इन्होंने यहाँ पर देखे financial year 2023 में ही तो यहाँ पर 1600 लगबग 700 करोड के order book भी किये है आप यहाँ पर पढ़ भी सकते हो and जो company के client है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं अलग-अलग industries और बहुत से अलग देश international level के सभी इनके client है और इंडिया के भी तो ऐसा इसका business structure है company के आने वाले जो यहाँ पर benefit से उसकी तयारी अभी से यहाँ पर आप कर सकते हो and सबसे अच्छी बात क्या है तो इसका यहाँ पर market क्या छोटी company है इसके अंदर potential वैसा ही है 3284 करोड का market क्या पर पीर इस अभी थोड़ा महिंगा हो गया है यानि के एक अच्छे लेवल पर चल रहा है ऐसा नहीं कह सकते कि बहुत ही महिंगा 43 पर और इसका अगर यहाँ पर हम return on capital employed देखेंगे वो 13 का और return on equity है वो 20 का है और एक सबसे अच्छी बात क्या है तो company का जो confidence है वो दिखाई देता है आने वाले समय में ताफी growth लेकर आएगा promoter ने listing वी तब से continue stake रखा है अपने पास 71.72% stake continue रखकर चल रहा है promoter डिएस ने थोड़ा बदलाव किया है 11% से अभी ओ 9% पर आए बट सबसे अच्छी बात क्या है public ने interest दिखाया 15 से फिर 17 और 17 से अभी 18% पर public की holding आई थोड़ा इस company पर नजर रखना देखें जितना यहाँ पर reward है company में जितना यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि companyों में return बनते हैं वैसे ही थोड़ा रिक्स भी होता है छोटे company है fluctuation होते रहते हैं आप रिक्स के साथ reward कमा सकते हैं और company के बारे में आप देख सकते हैं aerospace, land, novel defense system and satellite and civil aviation जो होते उसके अंदर यह company अपने services वगेरा provide करती हैं खास करकर defense यहाँ पर aerospace की बात रहने दो उसके अंदर इसका बहुत valuable business दिखाई देता हैं तो इस company को आपने radar पर रख सकते हैं इसे जो wire वगेरा होते हैं space में defense में लगते हैं वो सभी high quality products का यह company supply करते रहती हैं तो I hope आप समझ गए कि क्या क्या फायदे DCX System Limited इस company के हैं इस stock पर आप नजर रख सकते हो listing वही तब से इस stock ने actually देखा जाए तो perform कुछ भी नहीं किया top to bottom गिर कर आ गया और फिर stock ने 9% का return कमा कर दिया बट अगर किसी ने यहाँ पर IPO के बाद में जब इस stock correct हुआ था तब खरीदा है तो वो लोगों ने लगबग 130% का return कमा लिया है इसमें कोई doubt नहीं है बट comeback करके दिखाने की जो तयारी और ability है वो company में दिखाई दे रही है and दोस्तों जैसे के यहाँ पर हम company के result को देखे तो company का revenue थोड़ा बीट हुआ बट margin काफी super देखने को मिले 116% से बढ़ गए company के result बहुत यहाँ पर थोड़े uncertain दिखाई दे रहे है थोड़ा नजर रखी है इसके अंदर जैसे जैसे जो company की improvement देखने को मिले वैसे वैसे आप आगे बढ़ सकते हो company के activities company के future के लिए जो यहाँ पर beneficial देखने को मिल रहे है thank you